नमस्कार। BUDGET से संबंधित इस तीसरे वीडियो में आपका स्वागत है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हमने यह निर्णय लिया है कि BUDGET से संबंधित 4 वीडियो होंगे। 2 वीडियो पहले ही जा चुके हैं, यह तीसरा वीडियो है और इसके बाद एक और वीडियो आएगा। अभी तक BUDGET से संबंधित जो वीडियो गए हैं उसमें हमने यह देखा कि BUDGET 2021-22 के जो प्रस्ताव प्रस्तुत किए गए, ये प्रस्ताव 6 स्तंभों पर आधारित थे। इसमें से 2 स्तंभ स्वास्थ्य एवं खुशहाली और दूसरा स्तंभ भौतिक एवं वित्तीय पूंजी और अवसंरचना पर हमने विस्तार पूर्वक चर्चा की है। इस तीसरे वीडियो के अंतर्गत जो शेष 4 स्तंभ हैं, इन 4 स्तंभों पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो अपने इस चर्चा को विस्तार देते हैं। बात करते हैं तीसरे स्तंभ की, जिसका शीर्षक है आकांक्षी भारत के लिए समावेशी विकास। आकांक्षी भारत के लिए समावेशी विकास के अंतर्गत वित्त मंत्री ने जिनको शामिल करने की घोषणा की है वो देखें कौन कौन से हैं। वे हैं कृषि एवं सहायक क्षेत्र, दूसरा किसान कल्याण और ग्रामीण भारत, तीसरा प्रवासी मजदूर और चौथा श्रम और वित्तीय समावेशन। आकांक्षी भारत, इसका अर्थ यहां पर क्या है? एक ऐसा भारत जो समृद्ध हो, लेकिन समृद्धता के साथ साथ एक ऐसा भारत हो जिसमें विकास के दायरे में सबको शामिल किया जा सके, मतलब समावेशी विकास। तो अब हम इन चार, मतलब कृषि एवं सहायक क्षेत्रों, किसान कल्याण और ग्रामीण भारत, प्रवासी मजदूर और श्रम और वित्तीय समावेशन को लेकर BUDGET में क्या क्या प्रस्ताव किए गए हैं या किन प्रस्तावों की घोषणा की गई है, उस पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले कृषि एवं सहायक क्षेत्र। देखिए इसमें क्या रखा गया है कि सभी जिंसों के लिए, मतलब सभी कृषि उत्पादों के लिए उत्पादन लागत का कम से कम कितना, 2.5 गुना न्यूनतम समर्थन मूल्य, मतलब मिनिमम सपोर्ट प्राइस को सुनिश्चित करना। अब यहां पर बात हो रही है उत्पादन लागत की, मतलब कृषि उपज से संबंधित उत्पादन लागत की। तो जब भी ये उत्पादन लागत की चर्चा होती है तो यहां हमें यह जानना आवश्यक है कि आखिर उत्पादन लागत का निर्धारण कैसे किया जाता है। उत्पादन लागत का निर्धारण 3 तरीके से किया जाता है। पहले तरीके में केवल यह बात देखी जाती है कि जो कृषि में उत्पादन हुआ है उसको उत्पादित करने में जो कृषि आगत है, आखिर कृषि आगत क्या क्या हो सकते हैं? तो कृषि आगत हो सकते हैं बीज, कृषि आगत के रूप में हम प्रयोग कर सकते हैं उर्वरक का। कृषि आगत के अंतर्गत सिंचाई को रख सकते हैं, सिंचाई करने के लिए जो विद्युत का प्रयोग किया गया है उसे रख सकते हैं, कीटनाशक रख सकते हैं। तो बीज, उर्वरक, सिंचाई, विद्युत के प्रयोग और कीटनाशकों पर जो खर्च हुआ है वो पहले प्रकार के उत्पादन की लागत में शामिल किया जाता है। मतलब एग्रीकल्चर इनपुट पर जो कॉस्ट पड़ा वो एक उत्पादन लागत का प्रकार है। बात करते हैं उत्पादन लागत के दूसरे प्रकार की। दूसरा प्रकार क्या कहता है? दूसरे प्रकार के रूप में यहां पर क्या है कि जो इनपुट कॉस्ट है वो तो रहना ही रहना है, लेकिन इनपुट कॉस्ट के अलावा जो कृषक परिवार हैं उन कृषक परिवारों में से जो वयस्क सदस्य हैं और वो वयस्क सदस्य जिन्होंने कृषि कार्य किया है तो उनके मजदूरी को भी उत्पादन लागत में शामिल किया जाता है। अब यहां पर है कि मजदूरी की दर क्या होगी, तो एमजी नरेगा के अंतर्गत प्रतिदिन मजदूरों को जो देय होता है वही मजदूरी दर को यहां भी आधार रखा जाता है। तो देखिए क्या अंतर हुआ, पहले में क्या रखा गया है, केवल इनपुट कॉस्ट। दूसरे में क्या रखा गया है कि एग्रीकल्चर में जो इनपुट कॉस्ट है वो तो है ही, लेकिन साथ ही साथ मजदूरी को भी शामिल किया गया। अब बात करते हैं तीसरे प्रकार की। तीसरे प्रकार के अंतर्गत क्या है? तीसरे प्रकार के अंतर्गत इनपुट कॉस्ट तो शामिल है ही, उसके साथ इसमें जो मजदूरी की दर है उसे भी शामिल किया गया है, लेकिन जो अन्य घटक शामिल हैं वो कौन कौन से हैं? तो किसानों के द्वारा खेती करने के लिए जमीन जो लीज पर ली गई है तो उस लीज के बदले जो किसान मूल्य चुकाता है वह भी उत्पादन लागत के इस प्रकार में शामिल होता है। लेकिन साथ ही साथ कृषि उपकरणों की खरीद पर जो लागत लगी है या कृषि उपकरणों की खरीद पर जो उन्होंने ऋण लिया है, ऋण और प्लस ब्याज, तो वो भी इसमें शामिल किया जाता है। तो हमने यहां पर क्या देखा कि एमएसपी कितना, 2.5 गुना, 2.5 गुना किसका, उत्पादन लागत का। लेकिन उत्पादन लागत में किन प्रकारों का, तो अब यहां पर ज्यादातर जो बात कही जाती है वह किसकी, वह तीसरे प्रकार की। क्योंकि अगर तीसरे प्रकार के आधार पर एमएसपी का निर्धारण किया जाता है तो यह किसानों की आय को दुगुनी करने में काफी बेहतर होता है। आगे चलिए, जो BUDGET में प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया उसमें एक बात देखी गई, क्या, कि अगर हम खरीद में एक बढ़ोतरी की बात करें सरकार के द्वारा, और उसमें जो सरकार के द्वारा भुगतान किया गया है, तो गेहूं, चावल और दाल के संदर्भ में 2013-14 की तुलना में 2019-20 और 2020-21 में हम क्या देख रहे हैं कि सरकार ने 2013-14 की तुलना में 2019-20 और 2020-21 में गेहूं, चावल और दाल की खरीद पर ज्यादा मूल्य चुकाया है। इसका अर्थ यहां पर यह है कि सरकार के द्वारा जो खरीद या जो कृषक उत्पाद है या कृषि से संबंधित जो उत्पाद है उस पर जो सरकार के द्वारा खरीद की जा रही है उसमें सरकार लगातार मूल्य में बढ़ोतरी करती चली जा रही है, जो किसानों के हित के अनुकूल है। आगे देखिए, हमें यह पता है कि सरकार के द्वारा स्वामित्व योजना की घोषणा की गई। स्वामित्व योजना की घोषणा का आखिर उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि ग्रामीण क्षेत्र में जो रहने वाले लोग हैं उनकी संपत्ति से संबंधित जो मालिकाना अधिकार है उन मालिकाना अधिकार की प्रमाणिकता सिद्ध हो। इसी के लिए स्वामित्व योजना की शुरुआत की गई है। आंकड़े यह बता रहे हैं कि जब से स्वामित्व योजना की शुरुआत की गई है तब से 1241 गांव के लगभग 1.80 लाख संपत्ति मालिकों को कार्ड उपलब्ध करा दिया गया है। BUDGET 2021-22 में यह प्रस्ताव दिया गया है कि इसके दायरे में इस अगले वित्तीय वर्ष 2021-22 में सभी राज्यों और संघ शासित क्षेत्रों को शामिल किया जाएगा। मतलब ये कि वित्तीय वर्ष 2021-22 में स्वामित्व योजना के अंतर्गत सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के अंतर्गत आने वाले गांव को शामिल कर लिया जाएगा। अगला प्रस्ताव यह है कि इस बार के BUDGET में जो कृषि क्रेडिट है इसके लक्ष्य को बढ़ा दिया गया है और लक्ष्य बढ़ाकर कितना किया गया, 16.5 लाख करोड़ रुपए। और इसके अंतर्गत पशुपालन, डेयरी और मत्स्य पालन को भी रखा जाएगा। साथ ही साथ BUDGET के प्रस्ताव पर अगर हम गौर करें तो ग्रामीण अवसंरचना से संबंधित जो कोष है उसके लिए भी आवंटन में बढ़ोतरी की गई है। यह आवंटन कितना, 30,000 करोड़ रुपए से बढ़ाकर कितना कर दिया गया, 40,000 करोड़ रुपए। इसका मतलब यहां पर यह है कि ग्रामीण अवसंरचना निर्माण के प्रति सरकार प्रतिबद्ध है और गंभीर भी है। अगर हम बात करें ग्रामीण अवसंरचना विकास कोष की, तो हम क्या देख रहे हैं कि 1995-96 में भारत सरकार के द्वारा इस विकास कोष की स्थापना की गई। और यह विकास कोष किसके अंतर्गत कार्य करता है या किसकी देखरेख में कार्य करता है, तो यह नाबार्ड की देखरेख में कार्य करता है।
और इस कोष का मुख्य उद्देश्य क्या है? इस कोष का मुख्य उद्देश्य है कि यह राज्य सरकारों को और राज्य के स्वामित्व वाले जो निगम है उनको ऋण प्रदान करती है। किस बात के लिए? इस बात के लिए कि जो ग्रामीण बुनियादी ढांचा परियोजना है उसको सही समय पर पूरा किया जा सके। देखें आगे क्या है। हमें यह पता है कि 2018-19 के BUDGET में सूक्ष्म सिंचाई कोष के प्रावधान को लाया गया। सूक्ष्म सिंचाई कोष किसके अंतर्गत है? नाबार्ड के अंतर्गत है। 2021-22 के BUDGET में यह प्रस्ताव दिया गया कि नाबार्ड के अंतर्गत 5000 करोड़ रुपए के कोष के साथ बनाए गए सूक्ष्म सिंचाई कोष को क्या कर दिया जाएगा? दुगुना कर दिया जाएगा। इसका मतलब यहां पर यह है कि सरकार पूरे तरीके से कृषि के मामले में या सिंचाई के मामले हम बात करें तो सरकार का पूरा ध्यान केंद्रित है एक सिद्धांत पर, एक अवधारणा पर। वह सिद्धांत और अवधारणा क्या है? वह है कि पर ड्रॉप मोर क्रॉप। इसीलिए सरकार सूक्ष्म सिंचाई पर ज्यादा जोर दे रही है। फिर आगे देखिए क्या, ऑपरेशन ग्रीन। हम क्या जानते हैं ऑपरेशन ग्रीन के बारे में कि ऑपरेशन ग्रीन को BUDGET 2018-19 में लाया गया। ऑपरेशन ग्रीन के अंतर्गत किन फसलों को शामिल किया गया था उस समय? तो उसमें शामिल किया गया था आलू को, प्याज को और टमाटर को। अब जो BUDGET प्रस्ताव लाया गया है उसके अंतर्गत 22 जल्दी से सड़ने वाले उत्पाद को भी ऑपरेशन ग्रीन योजना के अंतर्गत शामिल कर दिया गया है। तो इसका लाभ क्या होगा? इसका लाभ यह होगा कि कृषि और सहायक उत्पादों के मूल्य संवर्धन में वृद्धि होगी, साथ ही साथ उनके निर्यात को भी प्रोत्साहन दिया जाएगा। तो यहां पर हमने बात की किसकी? ऑपरेशन ग्रीन की, जिसका विस्तार कर दिया गया है या जिसके अंतर्गत अब केवल 3 उत्पाद नहीं है बल्कि नए 22 उत्पादों को भी उसमें शामिल किया गया है। आगे देखते हैं, आगे ई-नैम बात करते हैं हम किसकी? ई-नैम की। ई-नैम क्या है? ई-नैम एक पोर्टल है, ठीक। इस पोर्टल का उद्देश्य क्या है? इस पोर्टल का उद्देश्य है कि देश में मौजूद जितने भी APMC है, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी, देश में मौजूद APMC को इलेक्ट्रॉनिक रूप से जोड़ना। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि कृषि उत्पाद के संदर्भ में वन नेशन वन मार्केट की अवधारणा को व्यवहारिक रूप में सामने लाना।
आंकड़े क्या कह रहे हैं? आंकड़े यह कह रहे हैं कि ई नैम में अभी तक 1.68 करोड़ किसान पंजीकृत हुए हैं और इसके माध्यम से 1.14 लाख करोड़ रुपए का व्यापार हुआ है और ई नैम के साथ 1000 से ज्यादा मंडियों को जोड़ा जा चुका है। अब देखिए कि BUDGET में यह प्रस्ताव किया गया है कि एपीएमसी मतलब एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी को अपनी अवसंरचना सुविधा बढ़ाने के लिए कृषि अवसंरचना कोष उपलब्ध कराया जाएगा। एपीएमसी, यहां देखिए ये BUDGET प्रस्ताव इसलिए उल्लेखनीय है क्योंकि लगातार अगर अभी चल रहे किसान आंदोलनों पर हम गौर करें तो उसमें क्या क्या बातें कही जा रही है कि एमएसपी समाप्त हो जाएगा, उसमें क्या बातें कही जा रही है कि मंडियां समाप्त हो जाएंगी। लेकिन अगर हम BUDGET प्रस्ताव पर गौर करें तो हमने क्या देखा कि एमएसपी क्या हो रहा है, उत्पादन लागत का 2.5 गुना करने का प्रस्ताव। फिर हम आगे यहां पर क्या देख रहे हैं कि जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी या जो मंडियां हैं उन मंडियों को अवसंरचनात्मक रूप से और मजबूत किए जाने का प्रस्ताव इस बार के BUDGET में है। अगर बात करें कृषि अवसंरचना कोष की, तो इसका शुभारंभ इस उद्देश्य से किया गया है कि जब फसल का उत्पादन हो जाता है और जब उसकी कटाई हो जाती है तो कटाई होने के बाद भंडारण परिवहन से संबंधित जो अवसंरचना होती है उसके विकास के लिए जिस कोष की आवश्यकता पड़ती है उसके लिए ही कृषि अवसंरचना कोष का शुभारंभ किया गया। इस अवसंरचना कोष के अंतर्गत अगर हम ऋण व्यवस्था पर गौर करें तो अधिकतम 7 वर्ष की अवधि हेतु 2 करोड़ रुपए तक के ऋण देने की व्यवस्था है, जिस पर प्रतिवर्ष 3% ब्याज सब्सिडी भी दी जाएगी। उसके अलावा जो ऋण का पुनर्भुगतान करना होगा, मतलब उसे वापस करना होगा, तो उसके लिए ऋण स्थगन की भी व्यवस्था है जो कम से कम 6 महीने और अधिकतम 2 वर्ष तक है। आगे देखते हैं कि क्या प्रस्ताव किया गया है। अब आगे देखिए कि 5 प्रमुख मछली बंदरगाहों कौन कौन से, कोच्चि, चेन्नई, विशाखापत्तनम, पारादीप और पेतवा घाट। तो ये जो 5 प्रमुख मछली बंदरगाह हैं इसको आर्थिक गतिविधियों के केंद्र के रूप में भी विकसित किया जाएगा। आगे के प्रावधान को देखें, वो क्या है, सीवीड उत्पादन। तो सीवीड उत्पादन को प्रोत्साहन देने के लिए तमिलनाडु में एक बहुउद्देशीय सीवीड पार्क की स्थापना की जाएगी। अब ये सीवीड क्या है? तो सीवीड समुद्री शैवाल या समुद्री सब्जियां होती हैं और यह एक प्रमुख खाद्य स्रोत है।
और यह लाल से हरे से भूरे से और काले रंग तक दिखता है, मतलब इस रूप में यह होता है। और कई देशों में इसे एक प्रमुख खाद्य सामग्री के रूप में प्रयोग किया जाता है, जैसे जापान में, कोरिया में और चीन में। अब सरकार सीवीड उत्पादन पर क्यों इतना जोर दे रही है या सीवीड उत्पादन से संबंधित योजना का निर्माण सरकार क्यों कर रही है? वह इसलिए कर रही है ताकि तटीय क्षेत्रों में कृषि एवं उससे संबंधित क्षेत्र जो है उसमें रोजगार का अतिरिक्त सृजन हो सके और बड़े पैमाने पर तटीय क्षेत्रों में रोजगार का निर्माण हो। आगे प्रवासी कामगार और श्रमिक, यहां यह महत्वपूर्ण है। वह इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि प्रवासी श्रमिकों की दुर्दशा कोरोना महामारी के समय में सामने आ गई। हमें यह पता है कि कोरोना महामारी के प्रसार को रोकने के लिए पूरे देश में लॉकडाउन लगाया गया। इस लॉकडाउन के कारण फैक्ट्रियां बंद हो गई। फैक्ट्रियों के बंद होने के कारण मजदूरों के समक्ष रोजगार की समस्या उत्पन्न हुई। दिहाड़ी या दैनिक मजदूरी पर आधारित जो मजदूर हैं या जो उनका परिवार है, उनके समक्ष जब आय की समस्या उत्पन्न हुई तो फिर बड़े पैमाने पर शहरों में रहने वाले, महानगरों में रहने वाले ये जो मजदूर हैं वो अपने गृह राज्यों या गृह जिलों की ओर वापस जाने लगे। उसके बाद की स्थिति हमने समाचारों में देखी है, समाचार पत्रों में हमने पढ़ा है। यह जो स्थिति हुई उसे एक नाम दिया गया, नाम क्या दिया गया? Reverse migration. अब यह कि आगे इस तरह की स्थिति ना हो और एक शहर से दूसरे शहर में जाने वाले मजदूर या एक राज्य से दूसरे राज्यों में जाने वाले मजदूर जो हैं उनके समक्ष खाद्य की उपलब्धता बनी रहे, इसके लिए सरकार के द्वारा एक राष्ट्र एक राशन कार्ड की योजना को प्रारंभ किया गया। अब इसमें हम क्या देख रहे हैं कि यह जो एक राष्ट्र एक राशन कार्ड योजना है, तो कोरोना महामारी के समय में इस योजना से संबंधित कार्य में काफी तेजी आई। इसके अंतर्गत 32 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में इसे लागू किया गया अभी तक और 69 करोड़ लाभार्थियों तक इसकी पहुंच हुई है। अगर हम इस 69 करोड़ लाभार्थियों की संख्या की तुलना हम करें कि कुल लाभार्थी से, तो हम यहां पर क्या देख रहे हैं कि यह कुल लाभार्थियों की संख्या का कितना है? 86%। BUDGET में यह बात कही गई है कि बाकी के 4 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश अगले कुछ महीनों में इससे जुड़ जाएंगे। अब हम बात करते हैं श्रमिक से संबंधित, नियोक्ता और श्रमिक, इन दोनों के हितों से संबंधित 4 श्रम कोड को लागू किया गया ताकि देश में काम करने का एक वातावरण तैयार हो सके, औद्योगिक इकाइयों में नियोक्ता और कर्मचारियों के बीच में सामंजस्य की स्थापना हो सके और नियोक्ता के द्वारा कर्मचारियों का अनावश्यक शोषण नहीं किया जा सके। श्रम कोड में सुधार का लाभ क्या होगा? इसका लाभ सबसे बड़ा यह होगा कि लगभग सभी मजदूरों को सामाजिक सुरक्षा के लाभ की प्राप्ति होगी। सामाजिक सुरक्षा के लाभ का अर्थ यहां पर क्या है? इसका अर्थ है प्रोविडेंट फंड, इसका अर्थ है पेंशन, इसका अर्थ है मातृत्व लाभ की योजना का मिलना, दुर्घटना मुआवजा का मिलना। और यह जो कार्य किया गया है, वैश्विक स्तर पर ऐसा कार्य करने वाला भारत पहला देश है। उसके अलावा अलग अलग क्षेत्रों में काम करने वाले मजदूरों और अलग अलग कौशल पर आधारित जो मजदूर हैं, उन सभी के लिए न्यूनतम वेतन के प्रावधान की घोषणा भी budget में की गई है। इसका अर्थ यहां पर यह है कि एक जैसी कुशलता और एक जैसे क्षेत्र में काम करने वाले मजदूरों के एक जैसे वेतन होंगे और वह भी न्यूनतम वेतन का स्तर रखा गया, मतलब कोई भी नियोक्ता उससे नीचे किसी भी कामगार को वेतन नहीं देगा। फिर महिलाओं को सभी श्रेणियों में तथा उचित सुरक्षा के साथ रात की शिफ्ट में भी काम करने की अनुमति दी जाएगी। इसका मतलब यहां पर यह है कि रोजगार के क्षेत्र में जो लैंगिक भेदभाव है, लैंगिक भेदभाव को समाप्त करने में यह जो पहल है वह काफी कारगर साबित होगा। अब हम बात करते हैं वित्तीय समावेशन की। वित्तीय समावेशन का अर्थ यहां पर यह है कि समाज के उस तबके को वित्तीय प्रक्रिया में शामिल करना जो अभी तक वित्तीय प्रक्रिया से बाहर है। इसके अंतर्गत यह जो व्यवस्था की गई यहां पर वह यह है कि स्टैंड अप इंडिया योजना के तहत जो नकदी का प्रवाह है, उस नकदी के प्रवाह को और आगे बढ़ाया जाएगा। इसके साथ ही इसमें यह व्यवस्था की गई है कि जो मार्जिन मनी की जरूरत पड़ती है 25%, उसे घटाकर कितना कर दिया गया, 15% किया गया है। साथ ही साथ इसके अंतर्गत कृषि से संबंधित गतिविधियों के लिए ऋण को भी शामिल करने का प्रस्ताव रखा गया है। देखिए, मार्जिन मनी या जो 25% से घटकर 15% किए जाने का प्रस्ताव रखा गया, उसका कितना बड़ा लाभ होगा जरा वो देखिए। मान लें कि स्टैंड अप इंडिया के अंतर्गत अगर एक महिला को 100 रुपए के ऋण की अनुमति दी जाती है, पहले कितना मार्जिन मनी था, 25%, तो मतलब 25 रुपए, मतलब उसके हाथ में कितने पैसे आएंगे, 75 रुपए।
अब जो नया प्रस्ताव रखा गया है उसके द्वारा अगर हम देखें तो उसके हाथ में कितने पैसे आएंगे, तो देखिए कितने आ रहे हैं यहां पर, 85 रुपए। तो पहले की तुलना में एक महिला उद्यमी के पास अतिरिक्त 10 रुपए उसके हाथ में आएंगे, मतलब अतिरिक्त 10 रुपए की प्राप्ति उस महिला उद्यमी को होगी। मतलब पहले की तुलना में उसके पास अतिरिक्त 10 रुपए की पूंजी है। अगर अतिरिक्त 10 रुपए की पूंजी है तो इसका मतलब यहां पर यह है कि बाजार में अतिरिक्त 10 रुपए का सृजन होगा, और यह जो अतिरिक्त 10 रुपए का सृजन या निवेश किया जाएगा, इससे इसके और भी अतिरिक्त प्रवाह देखे जाएंगे। अतिरिक्त प्रभाव के संदर्भ में और रोजगार के संदर्भ में, आय वृद्धि के संदर्भ में, लोगों के द्वारा किए जाने वाले मांग के संदर्भ में और पुनः रोजगार सृजन के संदर्भ में। फिर आगे देखिए कि माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस की सहायता के लिए भी अनेक उपाय किए गए हैं। मतलब इस बार के budget प्रस्ताव में पहले की तुलना में इस क्षेत्र के लिए जो बजटीय आवंटन किया गया उसे बढ़ा दिया गया है। आगे हम आते हैं अब अपने अगले स्तंभ पर। अगला स्तंभ हमारा कौन सा है? मानव पूंजी का पुनः शक्ति वर्धन करना। इसके अंतर्गत क्या व्यवस्था की गई जरा वो देखिए। हमें यह पता है कि सरकार ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा कर दी है। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति के अंतर्गत जो प्रमुख घटक हैं या जो भी प्रमुख प्रावधान लाए गए हैं, उन प्रमुख प्रावधानों का सही ढंग से अनुपालन हो, इसके लिए 15,000 से अधिक विद्यालयों में गुणवत्ता की दृष्टि से सुधार किया जाएगा। इसका लाभ यहां पर यह होगा कि यह जो 15,000 से अधिक विद्यालय हैं जिनकी गुणवत्ता की स्थिति में सुधार किया जाएगा, जिस जगह पर ये विद्यालय होंगे, ये विद्यालय अगल बगल के क्षेत्रों के विद्यालय के लिए एक आदर्श विद्यालय या एक उदाहरण का काम करेंगे। उसके अलावा 100 नए सैनिक स्कूल भी स्थापित किए जाएंगे और यह जो 100 नए सैनिक स्कूल स्थापित किए जाएंगे इसमें प्रमुख भागीदार कौन कौन से होंगे? तो गैर सरकारी संगठन, निजी स्कूल के साथ साथ स्टेट गवर्नमेंट, वो भी इसमें इन्वॉल्व रहेंगे। अब हम आते हैं हायर एजुकेशन पर, उच्चतर शिक्षा। इसमें क्या बात कही गई? इसमें यह है कि भारतीय उच्चतर शिक्षा आयोग गठित करने को लेकर इस वर्ष एक विधेयक को पेश किया जाएगा। क्या करेगा भारतीय उच्चतर शिक्षा आयोग? भारतीय उच्चतर शिक्षा आयोग एक अम्ब्रेला इंस्टीट्यूशन का कार्य करेगा, जो ध्यान दीजिएगा, जो ना केवल जो उच्चतर शिक्षण संस्थान है उनके लिए मानक का निर्धारण करेगा, बल्कि जिन संस्थानों के द्वारा इन मानकों का अनुपालन किया जा रहा है उनको एक विद्यालय के रूप में, एक विश्वविद्यालय के रूप में उसके सत्यापन भी करेगा। साथ ही साथ इन विद्यालयों के लिए फंडिंग की भी व्यवस्था की जाएगी और साथ ही साथ इन विद्यालयों का वह दैनिक आधार पर, मासिक आधार पर या वार्षिक आधार पर उसका वह विनियमन भी करेगा, रेगुलेट भी करेगा। तो हमने बात की यहां पर भारतीय उच्चतर शिक्षा आयोग की। आगे देखिए, आगे यहां पर यह है कि एक शहर में, खासकर बड़े शहरों में ऐसा देखा गया है कि एक साथ कई सरकारी कॉलेज होते हैं, विश्वविद्यालय होते हैं, साथ ही साथ अनुसंधान संस्थाएं भी होती हैं। इन सबके बीच बेहतर समन्वय की स्थापना हो, इसके लिए यह आवश्यक है कि इनके बीच बेहतर समन्वय की स्थापना के लिए एक संस्था का गठन किया जाए। इसी आवश्यकता को देखते हुए एक छत्रक संरचनाओं की स्थापना का प्रस्ताव इस वर्ष 2021-22 के budget में किया गया है। उसके अलावा लद्दाख में उच्च शिक्षा तक पहुंच बनाने के लिए लेह में एक केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना की जाएगी। साथ ही साथ अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण सहित कौशल निर्माण से संबंधित घोषणाएं भी budget के प्रस्ताव में शामिल हैं। अब हम बात करते हैं अपने अगले स्तंभ की ओर। क्या वो स्तंभ है? नवोन्मेष और अनुसंधान और विकास। अगर आपको याद हो तो जुलाई 2019 में राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन के लिए एक कार्यप्रणाली तैयार की गई थी, जिसके अंतर्गत 5 वर्ष में 50,000 करोड़ रुपए के परिव्यय की व्यवस्था की गई है। इसका उद्देश्य है कि संपूर्ण अनुसंधान व्यवस्था को मजबूत करना और राष्ट्रीय प्राथमिकता वाले क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करना। मतलब यह कि अनुसंधान के उन क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करना जो प्राथमिकता के दृष्टिकोण से उपयुक्त है। फिर आगे देखिए कि भुगतान के डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने के लिए प्रस्तावित योजना के लिए 1500 करोड़ रुपए का प्रस्ताव किया गया। इसका मतलब यहां पर यह है कि डिजिटलाइजेशन को बढ़ाने के लिए फिनटेक व्यवस्था को और ज्यादा मजबूत करने के प्रति सरकार गंभीर है। फिर क्या यह जरूरी नहीं है कि देश में जो शासन व्यवस्था है और सरकार की जो नीतियां हैं, उन नीतियों को हर एक व्यक्ति जाने? हमें यह पता है कि ज्यादातर जो शासन से संबंधित वक्तव्य होते हैं या जो नीतियां होती है वह अंग्रेजी में होती है। अब है कि उन शासन के वक्तव्यों और नीतियों तक आम लोगों की पहुंच हो, इसके लिए आवश्यक है कि उसका हर एक क्षेत्रीय भाषाओं में अनुवाद हो। इसी आवश्यकता को देखते हुए budget में राष्ट्रीय भाषा अनुवाद मिशन की शुरुआत की पहल की गई है, उससे संबंधित प्रस्ताव रखे गए हैं। गगनयान मिशन गतिविधि के तहत हमें यह पता है कि 4 भारतीय अंतरिक्ष यात्रियों को रूस में जेनेरिक स्पेस फ्लाइट के बारे में उन्हें प्रशिक्षित किया जा रहा है। और budget के प्रस्ताव के अनुसार पहला मानव रहित प्रक्षेपण दिसंबर 2021 में होगा।
अब बात करते हैं महासागर की। तो महासागर में अन्वेषण के कार्य को बढ़ाने, साथ ही साथ गहरे महासागर की जो जैव विविधता है उसको संरक्षण देने के लिए 5 वर्षों में 4000 करोड़ रुपए की व्यवस्था की गई है। हमारा छठा और अंतिम स्तंभ जो न्यूनतम सरकार और अधिकतम शासन है, इसके अंतर्गत BUDGET में क्या प्रस्ताव रखा गया है, जरा उस पर गौर कीजिए कि तेजी से न्याय सुनिश्चित करने के लिए जो न्यायाधिकरण है उन न्यायाधिकरणों में सुधार लाने के उपाय संबंधी प्रस्ताव शामिल है। फिर आगे देखिए कि सेंट्रल पब्लिक सेक्टर इंटरप्राइजेस के साथ जो अनुबंध विवाद होते हैं विभिन्न कंपनियों के, विभिन्न फर्मों के, तो इन अनुबंध या कॉन्ट्रैक्ट संबंधी जो डिस्प्यूट हैं उसके तुरंत निपटारे के लिए एक विवाद निपटान तंत्र का प्रस्ताव भी BUDGET में किया गया है। इसके अलावा जो अन्य प्रस्ताव हैं जरा वो देखिए। भारत के इतिहास में पहली डिजिटल जनगणना के लिए 3768 करोड़ रुपए आवंटित किया गया है। हमें यह पता है कि ऑपरेशन विजय के द्वारा जो गोवा है उसे भारतीय राज्य क्षेत्र में 1961 ईस्वी में शामिल किया गया। गोवा को भारत के राज्य क्षेत्र में जो शामिल किया गया था, इस घटना के 60 वर्ष पूरे हो रहे हैं। इस घटना के 60 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में हीरक जयंती समारोह का आयोजन किया जा रहा है। इसके लिए गोवा सरकार को 300 करोड़ रुपए के अनुदान देने का प्रस्ताव भी BUDGET में रखा गया। उसके साथ साथ असम और पश्चिम बंगाल में चाय बगान कामगारों, उसमें विशेषकर कौन कौन, महिला और उनके बच्चों की कल्याण के लिए विशेष योजना का निर्माण किए जाने का प्रस्ताव रखा गया है और इस विशेष योजना के लिए 1000 करोड़ रुपए के आवंटन का प्रस्ताव BUDGET में किया गया है। इस प्रकार हमने सभी 6 स्तंभों पर विस्तार पूर्वक चर्चा कर ली है। अगर आपको हमारी टीम का यह कार्य प्रशंसनीय लगता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे कंटेंट को शेयर करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.